नवश्कार में उप्रिया आज है 15 अगस्त खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी को स्वतंत्रा दिवस की हार्दिक शुब काम नाए अब चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या पहुंची 98,000 के पार बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है बीते दिन स्वास्ति भुभाग की तरफ से मिली जानकारी के नुसार बीते 24 घंटे में 3,911 लोग पॉजिटिव पाएगे हैं जिसके ब होजपूर में 80, बकसर में 50, तरफंगा में 113, पूर्वी चंपारन में 155, तर गया में 132, गोपाल गंज में 68, जमुई में 19, जहानबाद में 113, कैमूर में 40, कटिहार में 257, खगडिया में 70, किशन गंज में 51, लखी सराय में 51, मध्यपूरा में 42, मधुबनी में 148, मु पूरे कारिक्रम को लेकर बीते दिन पटना प्रमंडल के आयूगत संजय कुमार अगरवाल ने गांधी में पहुचकर संपूर्ण व्यवस्था का जयजा लिया था, उन्होंने पंडाल की विवस्था, सिटिंग प्लान, वहन पार्किंग, प्रोटोकॉल अतीथियों के बैठने की विवस्था, पुलिस पदादिकारी की तैनाती और अन्यबिंदों की जानकारी भी लिये, वही मुख्यमंत्री नितीश कुमार आज छंडों तोलन करने वाले है, स्वतंद्रता दिवस के मौके पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार की तरफ से कई एहम एलान की भी उम्मीद जताई जा रही है, उपमुख्य निर्वाचन पदादिकारी ने सभी डियम को दिये चुनाव की तैयारी के निर्देश, बिहार में साल के अंति तक चुनाव के आयोजन को लेकर के पहले ही निर्वाचन आयोग ने सभी पार्टियों को तैयारी करने का आदेश जारी कर दिया है, वहीं अब विधानसवा चुनाव कराने को लेकर चुनाव आयोग ने एक बार फिर से सभी पार्टियों को तैयार रहने का निर्देश दिया ह साथ ही उपमुख्य निर्वाचिन पदाधिकारी ने सभी DM को चुनाफ की तयारी करने का निर्देश्टे दिया है इसको लेकर उपमुख्य निर्वाचिन पदादिकारी बैजनात सिंग ने बताया है कि चुनाव की घोष्टना के पूर्व मतदान सूची से नाम हटाने और सुधार कराने के लिए जलो को आदेश्ट दे दिया गया है बिहार पुलिस में SI और सर्जिंट की कई पदों पर निकाली गई रिखतिया बिहार पुलिस अबर सेवा आयोग ने बिहार पुलिस में सब इंस्पेक्टर की 1998 और सर्जिंट की पद के लिए 215 पदों पर भरतिया निकाली है इन पदों के लिए ओन्नाइन आवेदन की प्रक्रिया 16 अगस्त 2020 से शुरू होने वाली है आवेदन के नतिमतारी 24 सितम बरताय की गई है जिसके बाद सब इंस्पेक्टर और सर्जिंट दोनों पदों के लिए उमिद्वार बिहार पुलिस अवर सेवा आयो की आधिकारिक वेबसाइट www.bpssc.bih.nic.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं सिर्फ आवेदन ही नहीं बलकि सभी अभ्यरती इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी आधिकारिक वेबसाइट से ले सकते हैं COVID-19 से संबंधित पूरी जानकारी अब आसानी से संजीवन आप पर है उपलब्थ COVID-19 से संबंधित जानकारी के लिए आप सभी लोग संजीवन आप को डाउनलोड कर सकते हैं जहां पर COVID-19 संक्रमन से बचाव के उपाए जांच उपचार, स्वास्ते, संस्थान की सुची और अन्यमहत्वपून जानकारी अउपलब्थ करवाई गई है रापरी देवी के लिए विधान परिश्वत की सदसिता छोड़ने वाले पूर्फ MLC की गई जान एक समय पर रापरी देवी के लिए विधान परिश्वत की सदसिता छोड़ने वाले पूर्फ MLC ने COVID-19 की वज़े से दुनिया को अलविदा कह दिया है आपको बता दे बिहार विधान परिश्वत के पूरुफ सदय से और सत्ताधारी जद्यू के प्रदेश महासाचेफ रवेंदर तांती को COVID-19 की वज़े से जान चली गई है वो तस दिन तक COVID-19 से संक्रमित थे और एम्स में लगातार उनका इलाज करवाय जा रहा था पिशले नौदेरों से उन्हें वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया था वहाई बीदे दिन दोपहर में उन्होंने अंतिम सास ली आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे श्वेता सिंग की श्वेता सिंग मूल रूप से बिहार की राजधानी पटना की रहने वाली है श्वेता सिंग एक न्यूज आंकर और रिपोर्टर है फिलहाल वो आज तक के साथ जुड़ी भी है श्वेता सिंग की बात करें तो उनका जन्म बिहार की राजधानी पटना में 1977 को हुआ था श्वेता सिंग ने अपनी पत्रकारिता की करियर में आज तक से पहले जी न्यूज और सहारा जैसे चैनल में भी काम किया है इतना ही नहीं उन्होंने टाइमस ओफ इंडिया पटना और हिंदुस्तान टाइमस के साथ भी काम किया है वही उन्होंने इलेक्ट्रोन नहीं होगी चुनावी सभा की छूट विधान सभा चुनाव में इस बारों में द्वारों को अपने छेतर के किसी भी सामाने मैदान में चुनावी सभा करवाने की जाज़त नहीं दी जाएगी जुससे COVID-19 के बर्ते संक्रमन की संभावना को रोका जासे के आयोग ने सभी जिलों से उपलब्ध मैदान की छमता और रकवा के संबंध में रिपोर्ट तलब की है COVID-19 संक्रमन को ध्यान में लगते वे चुनाव आयोग ने यह निर्ड़ लिया है सासा राम के आकाश दीप आयपेल में खेलेंगे राजसान रोयल्स की तरब से विहार क्रिकेट असोसियेशन द्वारा चैनित नहीं होने पर आकाश दीप पस्यूं बंगाल के कॉलकता से फिलहाल खेल रहे थे जहां उन्होंने रंजी सहित काई प्रथम शेनी के क्रिकेट माज खेले हैं और बहतरीन गेंद बाजी की है वहीं सासाराम के रहने वाले 24 वर्षी आकाश दीप को आईपियल में राजसान रोयल्स की तरब से खेलने का मौका मिला है आकाश दीब को राजिस्तान रॉयल्स ने 15 लाख में खरीदा है आकाश तेज गेंद बाज है और साथ ही IPL में चैन होने पर काफी ज्यादा खुश है आपको बता दे IPL के लिए आकाश दीब अपनी टीम के साथ दुबई के लिए सोंबार को निकलने वाले है नए EVM मशीन में 348 प्रत्याशियों के नाम पर चुनावचिन को किया जा सकता है बिहार विधान सबा चुनाव में इस बाइपूरे बिहार में M3 मॉडल के EVM का इस्तमाल का प्रस्ताव जारी किया गया है इस मॉडल के EVM के संचालन के लिए अधिकारियों और करमचारियों को प्रसेक्शन दिया जा रहा है पुरानी EVM मशीन में जहां अधिक्तम 64 प्रत्याशियों के नाम और चुनावचिन फीड हो सकते थे संजे राउट ने सुशान सिंग राजपूत मामले की जाच के लिए UN और CIA से भी संपर्क करने की कही बात सुशान सिंग राजपूत के मामले में जब से CBI ने हस्त छेप किया है तब से सिफशेना नेता संजे राउट लगातार CBI के खिलाफ बयानबाजी करते आए हैं संजे राउट ने बीते दिन मीडिया हाउस से बातवीत करने के दौरान कहा कि उनकी पार्टी सुशान सिंग राजपूत के जाने का कारण जानना चाहती है क्योंकि वो भी हमारे बेटे की तरह है उन्होंने कहा कि मुंबई पर इसकी जाच में कोई राजुनयतिक हस्त छेप नहीं होना चाहिए अगर लोगों को लगता है कि मुंबई पहले सही से काम नहीं कर रही है तो CBI तो इस मामले में आ चुकी है अब संयुक्त रास्ट्रों और CIA से भी संपर्क कर सकते हैं किसानों के आए को बढ़ाने के लिए रेलवे की तरफ से चलाए गया स्पेशल ट्रेन अब करेगी दूद की सप्लाई किसानों की आए में बढ़ोतरी करने के लिए भारतिया रेलवे की तरफ से चलाए गया स्पेशल ट्रेन से अब दूद की सप्लाई भी की जाएगी जबकि दो टांकर दूध टाटनगर के लिए भेजा गया है दूध के परिवहन के लिए इसके सान स्पेशल ट्रेन का परिचालन बरौणी से टाटनगर के बीच एक दिन छोड़ कर किया जाएगा ने दूध के चा टांकर रखे जाएंगे पूर्फ केंद्रे मंत्री राम कृपाल यादव ने बीते दिन किया एम्स का दौरा किया है जहांपर उन्होंने एम्स के निदेशक प्रभात कुमार सिंग के साथ बैठक भी किया है साथ ही केंद्र सरकार की तरफ से COVID-19 संक्रमितों के एलाज के लिए पटना इम्स को विश्वास सुवधा प्रदान करने का आश्वासन दिया है आपको बता दे कि प्रटना इम्स में अब तक 2000 से ज्यादा COVID-19 संक्रमित मरीज आ चुके हैं जहांपर रिकवरी दर 78 फीज दी है जो राश्ट्रियस तर के रिकवरी दर से ज्यादा है मिली जानकारी के अनुसार पी पीकिट पहन कर सांसद ने COVID-19 मॉर्डों का दौरा किया साथ ही भरती मरीजों से प्रसाशन द्वारा इलाज की विवस्थाओं के समंध में भी पूछ दाच की है मुख्यमंदर नितीश कुमार और जीतनराम मांजी के साथ आने की बढ़ी संभावना राजुरेतिक गलियारे से आरे खबरों के अनुसार अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस महीने के अंतर तक जीतनराम मांजी की NDA में वापसी हो सकती है जिसके लिए तयारी पूरी की जा चुकी है NDA सूत्रों के हवाले से ऐसी खबर सामने आई है जिसके बाद यही कयास लगाए जा रहे हैं कि पूर्फ मुख्यमंदरी जीतनराम मांजी की NDA में वापसी सुनशित है उचित समय का इंतजार किया जो आ रहा है जब इसकी घोशना की जाएगी बताया जो आ रहा है कि मुख्यमंदर नितीश कुमार और जीतनराम मांजी के बीच सारी बाते हो चुकी है पपू यादव ने मुख्यमंदरी बनने के अठकलों से किया इंकार बिहार में बार से लगभग 77 लाग से ज्यादा लोग प्रभावित हैं लोगों की बीच में अफरात अफरी का माहौल साफ तोर पर देखने को मिल रहा है वहीं अब जाप्रमुख पपू यादव ने प्रभावितों की मदद के लिए लगे वे हैं वहीं जोरान उन्होंने मीडिया से बाचीत करने के दोरान मुख्यमंदरी पद का दावेदार बनने के अठकलों से साफ इंकार किया है उन्होंने कहा कि सभी राजुनेतिक पार्टियों ने मिथला गोठागा है सबने दिखाए है लेकिन पूरा नहीं किया है मुझे किसी पदगार लोब नहीं है मैं मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहता मेरा सिर्फ उदेश बिहार और बिहारी को बचाने का है मेरा उदेश 30 साल बनाम 3 साल का है मैं 3 साल में बिहार को एशिया का नमबर वन राजे बनाऊंगा बिहार में बार्ट प्रभावितों की मदद के लिए दान करेंगे अक्षे कुमार प्रदेश कार्याले में जंडों तोलन करने के लिए पटना पहुंचे हैं वहीं भाजपा के राश्रे अध्यक्ष से मुलाकात के बाद चिराग पासवान ने पार्टी के वरिशनेताओं को पटना तलब किया है आज पटना में चिराग पासवान ने बैठक भी बुलाई है मीटिंग में आगे की रणीती पर चर्चा होगी सुशान सिंग राजपूत के मामले में शाहनवाज हुसेन ने चैन से नहीं बैठने की कही बात सुशान सिंग राजपूत के मामले में भाजपा के राश्ट्रे प्रवक्ता शाहनवाज हुसेन ने कहा है कि सुशान सिंग राजपूत बिना किसी गौड़ फादर के बहुत कम समय में बॉलिवूट में बड़ा मुकाम हासिल करने में कामयाब हुए थे वो बिहार के थे बिहार के लोग बहुत मजबूत होते हैं सुशान सिंग राजपूत अपनी जान नहीं ले सकते हैं उनके साथ कुछ गलत हुआ है उन्होंने आगे कहा कि महाराश्ट्र सरकार और मुंबे पुलिस पूरे मामले के लीपापोती कर रही है सिर्फ से नासांसर संजराओत की तरफ से जिस तरह के बायान आ रहे हैं वो शर्मनाख है जब तक सुशान सिंग राजपूत को नियाए नहीं मिल जाता तब तक भाजपाच चैन से नहीं बैठेगी लालो प्रसाद यादव ने मुख्यमंतरी नितीश कुमार और मुख्यमंतरी सुशील कुमार मोदी को लियान निश्वाने पर राजप्रमुक लालो प्रसाद यादव ने बीते दिन मुख्यमंतरी डितीश कुमार और उप्मुख्यमंतरी सुशील कुमार मोदी को सवालों के कटखारे में खड़ा किया है जिसके दहत उन्होंने ट्वीट करके एक काटून शेयर किया है इस काटूर में मुख्यमंदरी नितीश कुमार और उप्यमंदरी सुशील कुमार मोधी दिखाई दे रहे हैं और लिखा गया है कि कस के पकाड़ के रखेगा फीता तब तक हम इसका भी लालो जी पर लगाने का इंतरजाम कर लेते हैं इसके साथ ही लालो प्रसाद यादव ने लिखा है चपर पर फूस नहीं डिोडी पर नाज जिसके जवाब में उप्यमंदरी सुशील कुमार मोधी ने कहा है कि लालो प्रसाद यादव को वो दिन यादा रहे हैं जब ना स्कूल में पढ़ाई होती थी ना स्पतार में कोई विवस्ता थी आज बिहार चरवाह विद्याले के दौर से आगे निकल कर युवाओं को IIT, NIFT, चंद्रगूप्त प्रवंधन, संस्थान, नाशनल और यूनिवर्सिटी उपलब्ट कर आ रहा है सेतू और फोर्लेन सरके विक्सित हो रही हैं बिहार चपर फूस लाल्टेन वाली बधाली से बाहर आ गया है, लेकिन लालो प्रसादी आदफ पुरानी मुहावरों में अटकेवे हैं, देवेंद्र फटनविस को भाजपा का चुनाफ प्रभारी बनाने पर राज़त ने दी अपनी प्रतिक्रिया, राजुनेती कलियारे से आई खबर के अनुसार बि इश्तिवारी ने कहा है कि भाजपा के प्रभारे भी इस बार राज़क को नहीं बचा पाएंगे, उन्होंने आगे कहा कि इस बार जंता जमीन से जुड़े नेता तेजस्वी आदफ के साथ है, जंता ने निदीश कुमार के 15 साल के साशनकाल को देख लिया है, तेजस्वी बारे में बोलते वे कहा है कि आठवी पास वाले के सवाल का जबाब ना तो मुख्यमंत्री के पास है और ना ही मुख्यमंत्री और हेल्थ मिनिस्टर के पास, तेजस्वी ने खुले आम चालेंज किया है कि तीनों एक साथ बैठे जाएंगे, दोनों तरफ से बादशीत जारखन सरकार ने लाँच किया राजु का नया लोगो जारती किया है जैसे पहिया लगातार घूमते वे आगे बढ़ता है जारखन में विकास की पत पर बढठता रहेगा और वही इस चिन में हरारंग भी है जो खुशाली और सम्रिधी का प्रतीक है इसमें पलाश के फूल का उपयोग किया गया है क्योंकि यह जारखंड का राजुकी यह फूल भी है भारत में इंटरनेट के पूरे हुए 25 साल समूचे भारत में 15 अगस 1995 को इंटरनेट सर्विस लाँच की गई थी इसे पहले 1986 में भारत में इंटरनेट था लेकिन तब सिर्फ रिसर्च और एडुकेशन जरूरतों के लिए इसका इस्तमाल किया जाता था अब वहीं 25 साल पूरे हो चुके हैं तब से अब तक इंटरनेट में काफी बदलाव हो चुका है भारत में सबसे पहले विदेश रंचार निगम लिमिटेट इंटरनेट लेकर आई थी और अब भारत की आधियाबादी इंटरनेट का इस्तमाल करती है इंटरनेट प्राइवेट कंपनियों द्वारा किया जाता है 1986 में रेडियो की शुरुआत हुई थी और आगे चल कर इसमें भारत में याहू को ठक कर दे थी शुरुआत में इंटरनेट काफी महगा था और अब की तुलना में स्पीड भी काफी कम थी उधारन के तौर पर 1995 में कमर्शल इस्तमाल के लिए 9.6 Kbps लीज लाइन लगाने के लिए 2.40 लाख रुपए देने होते थे वहीं VSNR की तरफ से 128 Kbps लीज लाइन 30 लाख रुपए साला न देती थी आकास शोप्रा ने महिंदर सिंग धोनी के रेटार्मेंट को लेकर दी अपनी प्रतिक्रिया तो यह मेरे लिए बहुत खुशी की बात है माहें इन दिनों रेगुलर खेलते नहीं देखे जा रहे हैं वलकि वो सिर्फ चैनली सुपर किंग्स के लिए खेलते नजर आएंगे अगर वो आने वाले साल में खेलते नजर आते हैं तो कभी रिटायर नहीं होंगे मैं उनका मैच देखने के लिए टिकेट दोगुने दाम पर भी खरीदूँगा और यह बहुत ही शानदार होगा सुशान सिंग राजपूत के मामले में रिया के अलावा कई लोगों को पता था ATM का पिन सुशान सिंग राजपूत के मामले में रिया चकरवर्ती संदिक्थ पाई गई है सुशान के बैंक अकाउंट से समंदित कई बातों का खुलासा हो रहा है वहीं से बीच एक और नया खुलासा हुआ है जिसके तहत इस बारे में पता चुला है से एक साल में धीरे-धीरे करके मोटी रकम ट्रांसफर की गई है रिया चकरवर्ती के लावा सैमोल मिरांडा ने सुशान्त के खाते से दो लाख रुपे निकाले थे जिसकी जानकारी रिया को थी कर हमारे दोरा पुछे कैसे सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आप में से जिन यूजर का जवाब हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राम कुमार, पंडित, सोनो कुमार, अजीद कुमार, मनिकांत सिंग, उमाकांत सिंग, प्रेम प्रभाकर कुमार, सुनील कुमार, प्रजापती, ललित निराला, अमित कुमार, गौतम कुमार, पूनम देवी, रूपा कुमारी, मोहित राज, मोनु कुमार, राज का सवाल कुछ इस प्रकार है वर्दमान सिती को देखते वे आपको क्या लगता है कि जीतर नाम मांजी जदियों का दामन थाम लेंगे या नहीं अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपी वीडियो मारा यूट्यू अजबस्द्ध्र